गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो आज हम लोग बेसिक ज्योमेट्री का क्वाड्रिलेटरल्स पढ़ रहे थे, है ना। क्वाड्रिलेटरल्स में हम लोग हम बेसिक क्वाड्रिलेटरल्स बता चुके थे ना, क्वाड्रिलेटरल्स क्या होता है और उसमें हम लोग उसका sides, adjacent sides, angle, adjacent angles, diagonals, ये सारा हम लोग चर्चा कर चुके थे, ठीक है। आज हम लोग बेसिक ज्योमेट्री में इसके आगे हम लोग बढ़ेंगे तो यहाँ देखेंगे कि इसमें जो होता है ये क्वाड्रिलेटरल्स है, ठीक है।
Quadrilateral.
ये क्या है? क्वाड्रिलेटरल्स है। तो क्वाड्रिलेटरल्स में quadrilaterals quadrilaterals जो होता है इसमें क्या होता है, तो इसमें हम लोग जानते हैं कि ये इसका जो यदि हम इसका प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे, हाँ, तो हम लोग को ये याद रखना है कि ये जो इसमें देखिए आप फोर एंगल्स हैं, कौन कौन से एंगल्स हैं यहाँ देखिए, ये एंगल्स ए ये है, एंगल बी, ये एंगल सी है और ये एंगल डी है। तो टोटल फोर एंगल्स हैं यहाँ पे, angles A, angle B, angle C, angle D. और यहाँ पे ऐसा होता है ना, ये angle A, angle B, angle C और एंगल डी सबको यदि ऐड कर दिया जाएगा तो ये कितना होगा, 360 डिग्री होता है। और ये 360 डिग्री देखो चारों एंगल को जोड़ने से कितना होता है, 360 डिग्री होता है। ये 360 डिग्री कैसे आता है, तो इस पर यदि गौर करेंगे तो होता क्या ना कि देखिए यदि हम इसको यदि मिला दिए, ये देखिए ये है ना, ये दो ट्रायंगल से बना हुआ है, ये क्या है, दो ट्रायंगल से बना हुआ है, है ना। देखिए एक ट्रायंगल इधर है, एक ट्रायंगल इधर है, इस ट्रायंगल का नाम क्या है, तो ए सी बी, इस ट्रायंगल का नाम क्या हो गया, ए सी बी। और इस ट्रायंगल का बात करेंगे तो यहाँ पे कैसा ट्रायंगल है, तो यहाँ ए डी सी, यहाँ पे ए डी सी है, तो दो ट्रायंगल बनता है यहाँ पे। कितने ट्रायंगल बनता है, दो। एक quadrilateral है, दो ट्रायंगल को, दो ट्रायंगल को यदि हम लोग सटा दिया जाए तो एक quadrilateral हो सकता है। और हम लोग ये जानते हैं कि एक ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम 180 होता है। यहाँ पे देखिए यदि तीनों को ऐड करेंगे, ये वन और ये टू और ये थ्री, ये तीनों को ऐड करेंगे हम लोग, एंगल वन, एंगल टू और एंगल थ्री, ये तीनों को ऐड करेंगे तो कितना होगा, 180 डिग्री होता है, ये हम लोग को मालूम है। एक ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री होता है। इधर से भी देखेंगे तो इधर मान लो इसका नाम दिया दिया जाए फोर, ये फाइव और ये सिक्स, तो देखिए यहाँ भी एंगल फोर, एंगल फाइव और एंगल सिक्स, ये तीनों को जोड़ेंगे तो यहाँ भी क्या होगा, 180 डिग्री होगा, ये हम लोग जानते हैं। और यदि दोनों को जोड़ दिया जाए, ये दोनों का यदि ऐड किया किया जाए तो देखिए ये angle one plus angle four, ध्यान देंगे angle one plus angle four ये क्या बन जाता है, ए बन जाता है। ये दोनों का प्लस कर दिया जाए तो दोनों मिल के एंगल वन और angle four, angle one and angle four, angle one angle four क्या बन जाएगा, एंगल ए बन जाएगा। देखिए angle one plus angle four ये दोनों मिल के यहाँ ए बन जा रहा है। उसी तरीके से ध्यान देंगे तो यहाँ पे एंगल टू फिर एंगल फाइव, और फिर से एंगल लिखेंगे यहाँ पे क्या, angle three and angle six ऐसा। और ये जब ये दोनों जुड़ेगा तो थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब क्या होगा, ये दोनों ऐड होगा, यदि वन और टू ऐड करेंगे, ये वन और टू ऐड करेंगे तो यहाँ एंगल ए बन जाएगा, यहाँ क्या बन जाएगा, ये एंगल ए बन जाएगा, ठीक है। और ये एंगल टू का बात किया जाए, ये एंगल टू, एंगल टू देखो तो यहाँ क्या है, बी है, तो ये एंगल बी बन जाएगा। और यदि ये एंगल थ्री और सिक्स का बात किया जाए, थ्री और सिक्स का बात कर दिया जाए तो क्या एंगल सी है, तो ये दोनों मिलकर क्या बन जाता है, सी बन जाता है, यहाँ सी लिख देंगे। और ये जो एंगल फाइव है, एंगल फाइव देखिए क्या है, डी, यहाँ डी लिखेंगे, प्लस डी इक्वल टू कितना हो गया, थ्री सिक्सटी। तो, तो हम लोग ये बता सकें कि जो ये एंगल का जो सम होता है, ये एंगल का सम जो होता है angle A plus angle B plus angle C plus angle D equal to three hundred sixty degree होता है। ये है quadrilateral का चारों एंगल का सम, इंटीरियर एंगल का सम। यदि एक्सटीरियर का बात किया जाएगा तो एक ये quadrilateral है, ये quadrilateral है, इसका देखिए इसका एक्सटीरियर एंगल कौन सा होगा, ये होगा, ये एक्सटीरियर एंगल हो जाएगा। फिर देखिए इसका एक्सटीरियर ये हो जाएगा, इसका एक्सटीरियर ये हो जाएगा और इसका एक्सटीरियर ये हो जाएगा। तो यहाँ ध्यान देखेंगे, ध्यान देंगे, देखिए ये एंगल एक्सटीरियर इसका, ये एंगल, ये एंगल जो है इसका एक्सटीरियर है, और ये एंगल जो है सो इसका एक्सटीरियर है, और ये एंगल है सो इसका एक्सटीरियर है। तो चाहे वो किसी भी तरह का पॉलीगॉन हो, ये quadrilateral है और quadrilateral एक पॉलीगॉन होता है ना, तो चाहे वो किसी भी तरह का पॉलीगॉन हो, ये जो एक्सटीरियर का जो सम होता है ना, ये वन हो गया, ये टू हो गया, थ्री हो गया, ये फोर हो गया, ये सबका सम जो होता है angle one plus angle two plus angle three plus angle four, ये कितना होता है, तो ये थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री होता है। याद रखेंगे कि चाहे वो किसी भी तरह का पॉलीगॉन हो, चाहे वो ट्रायंगल हो, चाहे वो quadrilateral हो, चाहे वो पेंटागोन हो, चाहे वो हेक्सागोन हो, चाहे वो किसी भी तरह का पॉलीगॉन हो, उसका जो एक्सटीरियर एंगल का जो सम होता है वो थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री होता है। तो हम लोग ये जानते हैं चाहे किसी भी तरह का पॉलीगॉन हो, वो सारा जो एक्सटीरियर एंगल जो होता है उसका सम कितना होता है, थ्री सिक्सटी होता है। देखिए ये एक ट्रायंगल है तो इसमें भी एक एक्सटीरियर एंगल ये हो जाएगा और इसका एक्सटीरियर ये हो जाएगा, ये इसका, और इसका यदि बात करेंगे तो ये होगा। तो देखिए ये तीनों का जो सम होगा ये एक्सटीरियर है, तो ये तीनों का सम, ये वन, ये टू और ये थ्री, ये तीनों का जो सम होगा वो कितना होगा, थ्री सिक्सटी डिग्री होगा। तो हमने क्या सीखा, हमने सीखा चाहे वो है ना any polygon, any polygon, any polygon, कोई भी पॉलीगॉन होगा, कोई भी पॉलीगॉन होगा, sum of, sum of exterior angle, sum of exterior angles is equal to 360 degree ये होता है। तो एक पॉइंट हम ये जाने यहाँ पे कि quadrilateral का चारों एंगल का सम कितना होता है, 360 डिग्री होता है। और साथ ही साथ हम लोग ये भी सीख लिए यहाँ पे कि चाहे वो किसी भी तरह का पॉलीगॉन हो, उसका जो एक्सटीरियर एंगल का जो सम होता है वो 360 डिग्री होता है, चाहे वो quadrilateral हो चाहे वो ट्रायंगल हो, कुछ भी हो। अब इसके आगे हम लोग देखते हैं quadrilateral में quadrilateral का हम लोग एरिया कैसे निकालेंगे। तो quadrilateral का एरिया क्या होता है, तो area, area of quadrilateral, quadrilateral का एरिया वो क्या होगा, तो देखिए हम लोग समझते हैं, ध्यान से देखिए। देखिए मान लीजिए quadrilateral है, इसको हम लोग या इसको हम मिला दिए, ठीक है। अब आगे यहाँ पे दो ट्रायंगल बन गया और एरिया ऑफ ट्रायंगल का यदि बात किया जाएगा तो हम लोग जानते हैं कि एरिया ऑफ ट्रायंगल का यदि बात किया जाए तो क्या आता है, one by two base into height. तो यदि मान लो इसको लोग, इसको यदि हम बेस बना दें इसको और यहाँ पे हाइट ड्रॉ कर दें तो इस ट्रायंगल का एरिया निकल जाएगा। और यदि इसी को बेस बना के यहाँ पर यदि हाइट ड्रॉ कर दिया जाए ऐसा, तो इसका भी एरिया निकल जाएगा। हम लोग मान लेते हैं ऐसा कि ये जो बेस जो बना रहे हैं वो बी है, ठीक, और ये, ये एच वन है, ये एच वन है और ये क्या है, एच टू है, ऐसा मान लीजिए। तो देखिए एक ट्रायंगल जो यहाँ पे है ए बी सी, एक ट्रायंगल बन रहा है ए बी सी, और दूसरा जो ट्रायंगल जो बन रहा है वो क्या बन रहा है, ए सी डी, दो ट्रायंगल बन रहा है। तो ए बी सी का यदि एरिया निकालेंगे, area, area of triangle A B C, इसका एरिया निकालेंगे ए बी सी का, तो क्या होगा, वन बाय टू और बेस, बेस इंटू हाइट, ये हम लोग को मालूम है। तो यहाँ पे ध्यान देंगे वन बाय टू और बेस, बेस क्या है यहाँ पे बी है। यदि आप इस ट्रायंगल के बात किया जाएगा ए बी सी का, तो यहाँ पे ये बेस बी है, बेस उसी को बोला जाता है जिस पे परपेंडिकुलर ड्रॉ, जैसे हम ध्यान दीजिएगा, जैसे यहाँ पे ये एक ट्रायंगल है ऐसा, तो यदि मान लो कि देखिए यहाँ से इस पे 90 ड्रॉ हो गया तो इसके अनुसार से बेस ये हो गया, और यदि मान लो कि इसको यहाँ पे 90 ड्रॉ कर देंगे यहाँ पे, तो इसके अनुसार से बेस ये हो गया। और यदि इस पे यदि 90 यहाँ ड्रॉ हो, हो जाए तो इसके अनुसार से बेस ये हो गया, ठीक है। तो बेस क्या होता है, करस्पॉन्डिंग परपेंडिकुलर के अनुसार से बेस होता है। करस्पॉन्डिंग परपेंडिकुलर मतलब कि लंब किस पे डाला गया है उस पे डिपेंड करता है बेस। तो यहाँ पे देखिए इस वर्टेक्स से लंब इस पे डाला गया था तो ये बेस कहलाएगा, इस वर्टेक्स से लंब इस पे डाला गया था तो बेस ये कहलाएगा, और इस वर्टेक्स से लंब इस पे है तो बेस ये कहलाएगा। मतलब कि लंब के अनुसार से बेस होता है, आधार होता है। आधार उसी को बोलेंगे जिस पे लंब हो, है ना। लंबवत जिस पे रहेगा वही साइड क्या रहेगा, आधार रहेगा, ठीक है। आधार मतलब बेस। तो यहाँ पे वही हम लोग कर रहे थे कि ये जो है ये क्या है, ये बेस है और ये हम लोग का हाइट है। तो इसका एरिया लिखेंगे ना, one by two base into height. तो यहाँ पे लिखा है ना one by two base B और हाइट क्या है एच वन, ऐसा। और फिर से यदि हम लोग एरिया लिखेंगे, एरिया ऑफ ट्रायंगल, नीचे से ट्रायंगल जो है आपका ट्रायंगल ए सी डी, तो यहाँ पे ए सी डी लिखेंगे और इसका जब एरिया लिखेंगे तो वन बाय टू और यहाँ बेस, यहाँ फिर से बेस क्या है बी है और एच क्या है, यहाँ पे देखिए ये हम लोग का क्या है एच टू, ऐसा इस तरह से। तो इसका जब एरिया आप दोनों को ऐड कर देंगे, देखिए इसको और इसको जब हम ऐड कर देंगे तो ये पूरा फिगर को हम लोग का एरिया मिल जाएगा। हाँ, तो यहाँ पे एरिया क्या हो जाएगा इसका, तो हो जाएगा area is equal to one by two और यहाँ पे बेस बी एच वन और फिर प्लस से हो जाएगा वन बाय टू बेस बी और एच टू, ऐसा हो जाएगा। और यहाँ ध्यान देंगे तो यहाँ देखिएगा, देखिएगा आपको कि ये देखिए one by two one by two B B common है, तो वन बाय टू और बी क्या हो जाएगा कॉमन और बचेगा क्या H one plus H two, ऐसा। तो ये होता है हम लोग का Area of quadrilateral. चाहे वो किसी भी तरह का quadrilateral हो, उसका एरिया निकालना हो तो यहाँ पे one by two base one by two base into H one plus H two. ये जब हम लोग को जब बेस मतलब क्या, ये बीस को बेस बना दिए, यदि ये हाइट मालूम हो जाए और ये हाइट मालूम हो जाए, ठीक है, ये पता रहेगा तो इस फिगर का हम लोग एरिया निकाल सकते हैं। देखिए Area of quadrilateral का मतलब यदि इस तरह, किसी भी तरह quadrilateral रहेगा एट रैंडम किसी भी तरह का, तो ऐसे निकाल सकते हैं। और इसके अलावा भी quadrilateral का हम लोग को बहुत सारा टाइप देखना है। Quadrilateral जो होता है सो काइट, काइट एक भी quadrilateral होता है, तो काइट का अलग एरिया निकालेंगे, अलग तरीके से देखेंगे। जैसे quadrilateral में देखेंगे हम लोग के रोम्बस, रोम्बस भी एक quadrilateral होता है, तो वहाँ उसका एरिया अलग देखेंगे।
Quadrilateral में ही हम लोग पैरेललोग्राम होता है तो वहाँ उसका एरिया अलग देखेंगे। Quadrilateral ही आपका एक रोम्बस होता है तो वहाँ उसका एरिया अलग देखेंगे। और quadrilateral में क्या आएगा, आपका एक स्क्वायर आएगा तो वहाँ भी हम लोग एरिया अलग देखेंगे। Quadrilateral में हम लोग रेक्टेंगल आएगा तो वहाँ भी एरिया हम लोग अलग से देखेंगे। उस जितना भी इसका टाइप आएगा ना वो सबका एरिया अलग अलग तरीके से होगा। लेकिन यदि मान लो कोई टाइप नहीं है, सिर्फ quadrilateral है, तो उसको हम लोग एरिया इस तरह से निकाल सकते हैं। तो ये हम लोग का था, मतलब quadrilateral, मतलब किसी भी तरह का quadrilateral आएगा तो उसका एरिया कैसे निकालेंगे, है ना। अब इसका हम लोग टाइप बाय टाइप देखेंगे, है ना, मतलब quadrilateral का जो एरिया बताया जाएगा, मतलब सारा कि पैरेललोग्राम कब कहलाएगा, है ना, कोई भी quadrilateral पैरेललोग्राम कब कहलाएगा, कोई भी quadrilateral काइट कब कहलाएगा, कोई भी quadrilateral ऐसा रोम्बस कब कहलाएगा, मतलब कि एक एक करके हम लोग देखेंगे उसको, ठीक है। तो I hope यहाँ तक आप लोग को समझ में आ, समझ में आया होगा, ठीक है। आप लोग को यदि क्लास अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए, ठीक है। फिर से मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट, नेक्स्ट क्लास के नेक्स्ट क्लास में quadrilateral का विस्तार रूप से देखेंगे, सारा टाइप देखेंगे, टाइप्स ऑफ quadrilateral को लेके आएंगे हम लोग उस दिन, ठीक है, और सारा प्रॉपर्टीज भी देखेंगे, ठीक है। तब तक के लिए बाय, आपका दिन शुभ हो, शुभ रात्रि।